आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ हलो एब्रिवन आज हमारे पास Completing Patterns ते question है so let's read the question there are three problem figures for the question towards the left side and fourth place is vacant with question mark these problem figures are in a series तो हमारे पास जो problem figure है ये left side पे हमारे पास problem figure है तो इस problem figure में हमें ये बताना है कि ये fourth जो blank होगा question mark ये क्या होगा और ये जो figures है ये एक series follow कर रहे है तो आगे क्या कहा गया है हमसे find out the proper figure which completes the series तो हमारे पास जो figure है इसमें अगर हम देखे तो triangle यहाँ पे given है तो triangle के पास साथ क्या किया गया है कि एक line segment है पर next figure में let's say this is the first figure then second figure में क्या हुआ है कि उसमें एक और figure add कर दी गई एक स्थोटा सा circle add कर दिया गया है फिर third figure में क्या किया गया है इसी figure को आगे proceed किया है और यहां से एक line segment उन्होंने किस्टी है इस third वाली side के parallel तो अब हमें पताना है अगर यह series इसी तरीके से बढ़ती जाए आगे यानि नए नए patterns जुडते जाए तो next figure क्या होनी चाहिए यानि fourth figure option number A, B, C और D में से क्या होनी चाहिए तो अगर हम option number A को देखे option number A में हमारे पास यहां पे क्या है यहां पे एक circle है that is fine यह जो line segment है यह भी ठीक है यहां पे हम देख रहे हैं कि line segment जो हमारे पास यह थी देखे जो third figure है उसमें तो कोई भी change नहीं कर सकते हैं हमारे पास जो पहले से figure है वो तो उतना portion तो हमें चाहिए ही चाहिए उससे हमें कुछ extra ही चाहिए तो यह तो हमारा third figure ही resemble नहीं कर रहा है उसके आगे तो कैसे ही जाएगा option number A तो गलत हो जाएगा option number B के अगर हम बात करें इसमें एक circle बढ़ गया है पहले से but अगर हम देखे इसकी orientation यह straight line है but यह straight line जो है यह पहले जैसी direction में नहीं है यह direction कहां से होनी चाहिए यह इधर से यहाँ पर यह left side में होनी चाहिए जो कि अभी right side की तरह है तो option number B भी गलत हो जाएगा option number C के अगर हम बात करें option number C में हमारे पास यहाँ पर circle है यहाँ पर हमारे पास circle था एक line segment भी है और यह इस तरीके से line segment भी आ रही है यानि हमारी third figure से तो यह match करता है और क्या हुआ है एक हमारे पास figure बढ़ भी गई है तो series में क्योंकि सब बढ़ रही है बार बार figure तो option number C में बढ़ी है figure और option number और हमारी जो figure number third थी उसके according यह match भी करती है तो option number C will be the next figure and option number D भी गलत हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर अगर हम figure 3 को देखे तो यहाँ पर हमारे पास एक circle होना चाहिए जबकि circle कहा है हमारे पास यहाँ नीचे corner में जबकि यह उपर की तरफ होना चाहिए तो option number D भी गलत हो जाएगा तो जो सही option है वो है option number D Thank you